Hello and I welcome you all मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। Recently government of Saudi Arabia ने अपने देश में शराब पीना और उसे और उसे बेचने के नियम में बहुत बड़ा फेरबदल किए हैं। वहीं जहां पे पहले Saudi Arabia में शराब पीना और बेचना कंप्लीट तरीके से रिस्ट्रिक्टेड था, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ Saudi Arabia को बीते कुछ सालों में ऐसा रियलाइज हुआ कि उनको अपने पॉलिसी में चेंजेस करने पड़ेंगे और उसी को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ऑफ Saudi Arabia ने शराब के नियम में कुछ फेरबदल किए हैं। इस वीडियो में हम समझेंगे कि आखिर में Saudi Arabia को ऐसा क्यों करना पड़ा और शराब ही क्यों चुनना पड़ा, इसके जो Economic रीजंस हैं उसको हम समझेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और आप अपने ओपिनियन व्यूज मुझे कमेंट सेक्शन में भी लिख के दे सकते हैं या मुझे आप ईमेल कर सकते हैं। बहत्तर साल के बाद Saudi Arabia ने अपने देश में शराब पीना और बेचने को अलाउ किए, लेकिन कुछ रिस्ट्रिक्शंस अभी भी हैं, जहां पे अभी जो शराब को सर्व किया जाएगा वो सिर्फ और सिर्फ नॉन मुस्लिम डिप्लोमेट्स को किया जाएगा। अब ये नॉन मुस्लिम डिप्लोमेट्स का मतलब क्या है, तो Saudi Arabia का जो कैपिटल है वो है रियाद। अब क्योंकि रियाद कैपिटल है इसलिए वहां पे बहुत सारे एम्बेसी होंगे, तो क्योंकि शराब Saudi Arabia में बैन था इसका ये मतलब नहीं है कि दुनिया के तकरीबन सभी देशों में शराब बैन होगा। मेजॉरिटी ऑफ देशों में जो शराब है वो कुछ रिस्ट्रिक्शन के साथ अवेलेबल होता है, कुछ एक एज का जो रिस्ट्रिक्शन होता है। और चाहे Saudi Arabia हो या इंडिया हो या ओमान हो, कुछ नियम ऐसे रखने होते हैं जो एक कॉमन नियम हो, जो नियम दुनिया के सभी देशों में चले। तो क्योंकि जो डिप्लोमेट्स होते हैं वो शराब कंज्यूम करते हैं और उनका ये कल्चर का एक हिस्सा होता है, तो Saudi Arabia को ये रियलाइज होना शुरू हो गया कि वो alcohol को बैन नहीं करेंगे, खास करके डिप्लोमेट्स को लिए, डिप्लोमेट्स के लिए। तो उसी को मद्देनजर रखते हुए क्या होता है कि गवर्नमेंट ऑफ Saudi Arabia ने ये परमिशन दिया कि वो श, वो शराब को सर्व करेंगे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ नॉन मुस्लिम डिप्लोमेट्स को। अब क्योंकि Saudi Arabia एक कंप्लीट यहाँ पे अभी भी किंग या मोनार्क का सिस्टम चलता है, तो जो शराब जो बेची जाएगी वो डायरेक्टली जो गवर्नमेंट ऑफ Saudi Arabia है वो बेचेंगे और वो मोबाइल एप्लीकेशन के तहत उसको बेचेंगे। उसमें भी क्या है कि आप कितने शराब को खरीद सकते हैं उस पर भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस है, और आप शराब कहाँ बैठ के पी सकते हैं उस पर भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस है। लेकिन जैसे ही गवर्नमेंट ऑफ Saudi Arabia ने ये कहा कि वो अपने शराब के पॉलिसी शराब के पॉलिसी में चेंजेस करेंगे, तो जो लोगों का जो ओपिनियन था वो कुछ बटा हुआ था। कुछ लोगों को ऐसा लगा कि ये एक काफ़ी प्रोग्रेसिव स्टेप लिया गया है by government of Saudi Arabia. वहीं पे कुछ लोगों को ऐसा लगा कि Saudi Arabia के द्वारा ये जो फैसला लिया गया है ये अगेंस्ट इस्लाम है, क्योंकि इस्लाम में ऐसा कहा जाता है कि आप alcohol कंज्यूम नहीं कर सकते हैं। अब Saudi Arabia का जो पॉपुलेशन है वो तकरीबन तीन करोड़ बीस लाख के आसपास की इनकी आबादी है। क्योंकि Saudi Arabia में alcohol आप नहीं पी सकते हैं क्योंकि वहां पर रिस्ट्रिक्टेड है, इसलिए जो पड़ोसी देश है यानी कि यूएई में जो दुबई है या ओमान है, वहाँ पे जाते हैं, वहाँ पे वो लोग पार्टी करते हैं, फिर पार्टी करने के बाद वो लोग वहाँ से आते हैं। तो ऐसा नहीं है कि Saudi Arabia में जो लोग रहते हैं वो alcohol कंज्यूम नहीं करते, वो लोग भी alcohol कंज्यूम करते हैं। तो बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स थे जिसको कि Saudi Arabia की गवर्नमेंट कंसिडरेशन में लेते हैं और उसके बाद इस फैसले तक पहुँचते हैं कि वो सिर्फ और सिर्फ नॉन मुस्लिम डिप्लोमेट्स को alcohol सर्व करेंगे। अब इस चीज़ से एक और सवाल दिमाग में आ सकता है कि क्या Saudi Arabia में हमेशा से शराब को बेचना या पीना बैन था? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। 1951 में एक घटना घटता है जहां पे उस वक्त के जो किंग होते हैं, किंग अब्दुल अजीज, उनका एक बेटा इतना शराब पी लेते हैं कि वो ब्रिटिश के जो काउंसिल होते हैं उनको वो गोली मार देते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि काफी बवाल मच जाता है। और क्योंकि Saudi Arabia में अभी भी मोनार्क सिस्टम चल रहा, राजा का सिस्टम चल रहा, तो इसलिए जो किंग होते हैं अब्दुल अजीज, वो alcohol पे कंप्लीट तरीके से बैन लगा देते हैं। और उसके बाद का जो दूसरा सबसे बड़ा रीजन निकल के आता है वो निकल के आता है 1979 का जो इस्लामिक revolution हुआ था ईरान में। अब ईरान और Saudi Arabia के जो रिलेशन है वो काफी खराब है। ईरान एक शिया सेक्ट को फॉलो करने वाला देश है, वहीं पे Saudi Arabia सुन्नी सेक्ट को फॉलो करता है। ईरान सोचता है कि वो मुस्लिम वर्ल्ड को लीड करें, वहीं पे Saudi Arabia सोचता है कि वो मुस्लिम वर्ल्ड को लीड करें। लेकिन यहाँ पे क्या है कि Saudi Arabia के पास क्योंकि मुस्लिम रिलीजन में जो दो सबसे सैक्रेड जगह है मक्का और मदीना, वो पड़ जाता है आपका Saudi Arabia में, तो इस चीज का बेनिफिट मिल जाता है Saudi Arabia को। अब जो लोग इंटरनेशनल रिलेशंस को फॉलो नहीं करते उनको ये लग सकता है कि ईरान, Saudi Arabia या टर्की के बीच में जो रिलेशन खराब है वो सिर्फ और सिर्फ रिलीजन के लिए है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इनके बीच में जो कंपटीशन है वो सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल कंपटीशन है और इन देशों में जो कंपटीशन है वो ये है कि किस तरीके से वो मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर बने और अपना इंपॉर्टेंस को ग्लोबली हर वक्त मेंटेन करके रखें। क्योंकि 1979 में इस्लामिक revolution होता है ईरान में, तो उसका जो असर था वो Saudi Arabia में भी पड़ता है और खास करके और भी जो अलग-अलग मुस्लिम कंट्री होते हैं वहां पे भी पड़ता है। तो इसके कारण भी क्या होता है कि जो Saudi Arabia है वो अपने आप को ये दिखाता है कि वो इस्लाम रिलीजन के काफ़ी करीब हैं और क्योंकि इस्लाम में ये कहा गया है कि आप शराब नहीं पी सकते हैं तो इसलिए भी वो शराब को कंप्लीट तरीके से बैन कर देते हैं। लेकिन 1979 से लेके अब तक बहुत सारे जियोपॉलिटिकल चेंजेस हुए हैं और उसी चेंजेस का एक, एक एग्जाम्पल है जहां पे Saudi Arabia alcohol को अब परमिट कर रहा है। अब वहीं पे जो लोग मोहम्मद बिन सलमान को या मिडिल ईस्टर्न रीजन को जो अच्छे से समझते हैं वो क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को एक एम्बिशियस और रेवोल्यूशनरी लीडर मानते हैं और वो कहते हैं कि मोहम्मद बिन सलमान Saudi Arabia में बिजनेस को, टूरिज्म को फैलाना चाहते हैं। और इसके अलावा भी जो गवर्नमेंट ऑफ Saudi Arabia है वो अपना ऑयल बेस्ड इकॉनमी है उससे भी वो डाइवर्सिफाई करना चाहता है। अब मैं आप लोगों को मैप दिखाता हूँ मिडिल ईस्टर्न रीजन का और फिर मैं आप लोगों को समझाता हूँ कि क्यों मोहम्मद बिन सलमान को या गवर्नमेंट ऑफ Saudi Arabia को ये स्टेप लेना पड़ा। ये है आपके सामने Saudi Arabia का मैप और ये है यूएई में दुबई, ओमान। अब जब भी हम दुबई सुनते हैं तो बड़े-बड़े मॉल्स, बड़े-बड़े बिल्डिंग्स, होटल्स, शराब। तो दुबई का जो इकॉनमी है वो बहुत बड़ा जो इनका जो डिपेंडेंस है वो टूरिज्म पे हो गया है। जो बड़े बड़े जो बिजनेसेस हैं, उनके जो मीटिंग्स हैं वो दुबई में होना शुरू हो गया है। उसका जो असर है वो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ऑफ Saudi Arabia पे भी पड़ रहा है और उनको समझ में आ रहा है कि जो टूरिज्म इंडस्ट्री होता है वो काफ़ी बेनिफिशियल इंडस्ट्री होता है और वहाँ से एक बहुत बड़ा इकॉनमी को बूस्ट मिल सकता है, क्योंकि दुबई में alcohol अलाउड है, ओमान में alcohol अलाउड है और अगर आप अपने देश में alcohol को अलाउड नहीं करेंगे तो एक जो बहुत बड़ा जो टूरिस्ट तबका है वो आपके देश में आने से बचेगा। और ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है कि क्यों Saudi Arabia alcohol को परमिट कर रहा है स्लोली एंड ग्रेजुअली। जब भी हम Saudi Arabia को सुनते हैं या उसके बारे में जब हमारे दिमाग में ख्याल आता है तो दो तीन ही कुछ ख्याल आते हैं हमारे दिमाग में। एक तो जो इस्लाम में जो सबसे दो सैक्रेड जगह है मक्का एंड मदीना, वो आता है, और उसके बाद कहीं ना कहीं मोहम्मद बिन सलमान का चेहरा आता है, और उसके बाद जो कह ले कि दो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आता है ऑयल का एक्सपोर्ट। तो लगभग Saudi Arabia जो 90% एक्सपोर्ट करता है अपने देश से वो सिर्फ और सिर्फ ऑयल ही करता है, और अभी के टाइम पे वो लार्जेस्ट एक्सपोर्टर ऑफ ऑयल है। उसके बाद रशिया है, या इसको कुछ ऐसे समझ लें कि रशिया और Saudi Arabia ही दुनिया का ऑयल एक्सपोर्ट को लीड करता है। लेकिन जिस तरीके से अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर रिसर्च एंड डेवलपमेंट चल रहे हैं, ना कि भारत में बल्कि पूरी दुनिया में, तो इससे कहीं ना कहीं जो ऑयल का जो, जो कंजम्पशन है वो मे बी 2035 तक या 40 तक घटने वाला है। तो क्योंकि जो ऑयल का कंजम्पशन घटने वाला है तो इसका जो वैल्यू है वो भी घटेगा, तो इसका जो इम्पैक्ट है वो डायरेक्टली पड़ने वाला है Saudi Arabia पे या तो वैसे कंट्रीज पे जो मिडिल ईस्ट पे, जो मिडिल ईस्टर्न रीजन में हाईली डिपेंडेंट है ऑयल के ऊपर। तो किसी भी चीज को या किसी भी प्लान को एग्जीक्यूट करने में काफी वक्त लगता है। तो इसी चीज को समझते हुए मोहम्मद बिन सलमान अपने जो टूरिज्म इंडस्ट्री है या ऑयल से वो अपने इकोनॉमी को डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं। और खास करके जब से मोहम्मद बिन सलमान आए हैं Saudi Arabia में, इनका जो कोशिश है वो ये है कि दुनिया के जो अलग-अलग देश हैं उनसे इनका रिलेशन काफी अच्छा रहे। खास करके ये कोशिश करते हैं कि यूएस के साथ भी रिलेशन अच्छा रहे, इंडिया के साथ भी रिलेशन अच्छा रहे, और भी जो दुनिया के अलग-अलग जो इंपॉर्टेंट देश हैं उनके साथ इनके रिलेशन अच्छे रहें, ताकि जो व्यापार है, जो बिजनेस है, उसको डाइवर्सिफाई किया जा सके और किसी भी देश पे सिंगल हैंडेडली डिपेंडेंट ना रहे। इसका एक जो सबसे बड़ा आप एग्जाम्पल देख सकते हैं वो ये देख सकते हैं कि Saudi Arabia और इसराइल के बीच में जो रिलेशंस थे वो पहले बहुत ही खराब थे, लेकिन यूएस का एक बहुत बड़ा रोल है जहां पे Saudi Arabia और इसराइल को वो साथ लाते हैं और साथ लाने के बाद जो रिलेशन है उसको काफी, जो पहले जो खराब रिलेशन थे उसको काफी डाइल्यूट करते हैं और कोशिश करते हैं कि मिडिल ईस्टर्न रीजन में जो दोबारा से जो रिलेशन है वो अच्छा हो जाए इसराइल और Saudi Arabia के बीच में। और उसके बाद बहुत हद तक Saudi Arabia का जो डिफेंस है वो डायरेक्टली डिपेंडेंट है आपका यूएसए के ऊपर। यूएसए से बहुत सारे टेक्नोलॉजीज, वेपन्स वगैरह परचेस करते हैं, क्योंकि किसी भी देश का जो डिफेंस होता है वो काफी कॉन्फिडेंशियल चीज होता है, तो इसलिए एग्जैक्टली Saudi Arabia और यूएस किस टाइप के वेपन को परचेस कर रहे हैं या तो किस टाइप के वेपन्स को परचेस करना चाहते हैं, इसके बारे में एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में नहीं है। लेकिन एक चीज तो हम कह सकते हैं कि यूएसए और Saudi Arabia के जो रिलेशन है, खास करके जब से मोहम्मद बिन सलमान आए हैं तब से काफ़ी अच्छा हुआ है। अब मोहम्मद बिन सलमान या इनके जो टीम होंगे उनको एक बात को और भी ध्यान रखना है कि इनको इनका जो इम्पोर्टेंस है एज एन रिलीजियस जो इनका इम्पोर्टेंस है, इनको वो भी इनको वो भी अपना इम्पोर्टेंस को बरकरार रखना है। इसलिए एज एन कह ले ट्रायल ये उसी इलाके में alcohol को सर्व करना शुरू करेंगे जिस इलाके में जो नॉन सऊदी अरेबियन रहते हैं, यानी कि जो डिप्लोमेट्स रहते हैं, उन्हीं को ये alcohol सर्व करेंगे और देखना चाहते हैं कि एग्जैक्टली किस तरीके का जो रिएक्शन है वो Saudi Arabia से आता है। बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स भी हैं जहां पे Saudi Arabia में पार्टी को और पार्टी ऑर्गेनाइज किया गया है, जहां पे बढ़ चढ़ के जो यंगस्टर हैं वो पार्टिसिपेट किए। तो इन अ वे अगर आप इस चीज़ को बहुत ही न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से अगर आप देखेंगे और समझेंगे तो आपको ये एक चीज़ तो समझ में आएगा कि Saudi Arabia को अपना जो एक ऑर्थोडॉक्स जो पॉलिसी है या इनके बारे में जो परसेप्शन है Saudi Arabia के बारे में, उसे चेंज करना काफ़ी ज़रूरी है। और टूरिज्म इंडस्ट्री में बहुत पैसे होते हैं, वहीं जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का डेवलपमेंट हो रहा उससे जो ऑयल बेस्ड इकॉनमी है वो काफ़ी हैम्पर पहुंचेगा। तो ओवरऑल अगर आप इसको न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो आप इस मूव को अप्रिशिएट करेंगे। ऐसा हो सकता है कि बहुत सारे लोग Saudi Arabia के होंगे जो पब्लिकली एक्सेप्ट नहीं करेंगे कि Saudi Arabia में alcohol को सर्व किया जाए, लेकिन फिर भी अगर आप गवर्नमेंट के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये स्टेप जो लिया गया ये काफ़ी प्रोग्रेसिव स्टेप है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.